प्रारंभिक शिक्षा बचपन गाडरवाड़ा, जबलपुर, अहमदाबाद और फिर स्नातक सागर विश्वविद्यालय से। ये सारी पढ़ाई करने के बाद वो कौन सा लम्हा था, वो कौन सा क्षण था जब ashutosh rana ने यह तय किया कि वे अभिनेता बनेंगे, एनएसडी के रास्ते सिनेमा में आएंगे?
ये आ, मैं ये कहूँगा कि आ, इस पूरे दौरान चूँकि परिवार में रचनात्मकता को या ये कहें कि सांस्कृतिक गतिविधियों को अधिक महत्व दिया जाता था हमारे माँ पिताजी भाइयों बहनों के द्वारा, तो रामलीला में तो एक्टिव हम थे ले, और फिर स्कूल कॉलेज में जब हम चलते गाडरवारा पढ़ते थे तब भी नाटकों में एक्टिव थे। फिर हमारे गाडरवारा शहर में रामलीला बड़ी प्रसिद्ध रामलीला हुआ करती थी और मैंने उतनी अच्छी, आज मैं इस मकाम पे या इतना काम करने के बाद भी मैं ये कहूँगा कि उस लेवल का लेखन जो गाडरवारा में हमको रामलीला में पढ़ने मिला है, शंभू रत्न जी दुबे, सत्य प्रसन्न रत्न जी दुबे की लेखनी के द्वारा जो हमारे गाडरवारा के ही थे।
बड़ी प्रसिद्ध होती थी वो।
तो ये गतिविधियां तो चल रही थी। फिर जब सागर यूनिवर्सिटी हम पहुँचे तो सागर यूनिवर्सिटी में हम लीडर बनने पहुँचे थे, क्योंकि हमारा ये मानना था कि मैं समाज का व्यक्ति हूँ और समाज में लोग कलेक्टर बनने के लिए पढ़ते हैं, इंजीनियर बनने के लिए पढ़ते हैं, डॉक्टर बनने के लिए पढ़ते हैं और विभिन्न चीज़ों में अपने आप को निपुण करने, जीविकोपार्जन के लिए बनते हैं। मैं नेतृत्व की भावना से पढ़ रहा था और मुझे लगता था कि नहीं, एक अच्छा अच्छा लीडर आपको बनना चाहिए, एक ऐसा लीडर जो लैडर का काम भी कर सके, सीढ़ी का काम भी कर सके, जो उसके इर्द गिर्द जो समाज है उसके लिए।
हम्म, क्या बात,
तो उसके लिए हम जब स्कूल पास किया हमने गाडरवारा से, तो सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म था हमारे मध्य प्रदेश में उस समय सागर विश्वविद्यालय, जिसमें 126 कॉलेज एफिलेटेड थे। तो हमें लगा कि हमारी इस महत्वाकांक्षा की पूर्ति अगर कोई विश्वविद्यालय कर सकता है तो उसका विस्तार इतना बड़ा है कि मध्य प्रदेश में बुरहानपुर से लेके यहाँ छतरपुर तक और वहाँ छिंदवाड़ा से लेके गाडरवारा और ये तमाम जो सागर वगैरह आता था, तो वहाँ तक इसका विस्तार फैला हुआ था। तो वहाँ पे वही एक क्षण था कि जब परम पूज्य दद्दा जी, जो हमारे आध्यात्मिक गुरु हैं, मेरे जीवन के आधार हैं, वही मार्ग हैं, वही मार्गी हैं और वही हमारी मंजिल है। तो और मैं जो हूँ, मैं उनका ही था और उनसे ही हूँ वाली जो बात है।
क्या बात,
तो दद्दा के संपर्क में जब हम आए साढ़े सोलह सोलह साल की उम्र में, तो दद्दा ने हमारी इन रचनात्मक गतिविधियों को कंटिन्यू करने के लिए हमें प्रेरित किया और कहा कि बेटा अपन को एक रचनात्मक नेतृत्व की भी छवि अपनी होनी चाहिए, अपन को मसल लीडर नहीं बनना है, अपन को बड़ा <laughs> सांस्कृतिक और मास लीडर बनना है। तो वो उस नाते हमको उस दिशा में लेते चले गए और एक मकाम ऐसा आया कि जब उन्होंने हमसे ये कहा उन्नीस सौ इक्यानवे में कि बेटा ये अब समय आ गया है कि तुम्हारा शौक़ जो है उसको व्यवसाय में बदलना चाहिए और एक नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा नाम की संस्था है दिल्ली में, तुम उसके लिए अप्लाई करो।
ये दद्दा जी ने आपसे कहा,
ये दद्दा जी ने हमसे कहा कि अपने पैशन को, और ये माँ की भी इच्छा थी, माँ माँ जब हम लोग छोटे थे तो माँ हमसे कहती थी कि अगर तुम ज़िंदगी में प्लेजर चाहते हो तो अपने पैशन को अपने प्रोफेशन में कन्वर्ट तब्दील कर लो।
प्रोफेशन में तब्दील करो।
तो वो ये कहती थी, लेकिन अब पैशन को ढूंढने की जो प्रक्रिया है, लेकिन पूज्य दद्दा ने इसको आदेशित करके हमारे पैशन को हमारे प्रोफेशन में कन्वर्ट किया। और वो क्षण था उन्नीस सौ इक्यानवे में जब हमने एनएसडी के लिए अप्लाई किया और हमारा फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन हो गया। और हम उन भाग्यशाली लोगों में से हैं गुरु कृपा के माध्यम से, क्योंकि हमारे पास जो कुछ भी है ये सब गुरु कृपा का ही परिणाम है। गुरु को सर पे राखिए, चलिए आज्ञा माही, और कह कबीरता दास को तीन लोक भय नाही।